नमस्कार दोस्तों, India strikes चैनल पर आपका स्वागत है। तो उत्तर अमेरिका के Pakistan से यानी कि Canada से फिर से एक बार नौटंकियों से भरा हुआ एक वीडियो सामने आया है। फिर से एक बार खालिस्तानी उपद्रवियों ने, जिनको Canada की गवर्नमेंट ने सालों से पनाह दे रखी है, उन लोगों ने इस प्रकार का जुलूस निकाला था, जिसमें आप देख सकते हैं कि bharat के हाल के जो प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जी, उनके साथ बेअदबी दिखाई जा रही है और उनको जेल में बंद किया हुआ दिखाया जा रहा है। इसी प्रकार की घटना आगे भी हो चुके हैं, जहां पर indira gandhi के असैसिनेशन का टैबलू इन्हीं खालिस्तानी उपद्रवियों ने निकाला था और उसके ऊपर Canada की आतंकवादी समर्थक जो सरकार है उसने कोई भी स्टेप नहीं लिया और उसके बदले उन लोगों का समर्थन किया। उन लोगों को जस्टिंदर सिंह ट्रूडो और NDP का लीडर Jagmeet Singh Dhaliwal constantly support करते आ रहे हैं। तो उसी के चलते इन लोगों की हिम्मत दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। अब ये जो कंजर हैं, ये जो खालिस्तानी अंध मूर्ख लोग हैं, जो पढ़ाई लिखाई भी नहीं कर सकते, थोड़ी बहुत हिस्ट्री भी नहीं जानते हैं अपने ही धर्म के बारे में और अपने ही लोगों के बारे में, तो उनको ये ब्रीफ में बताना चाहते हैं कि सिखों का जो हत्याकांड किया गया वो congress की सरकार में किया गया था और साथ में जो operation blue star भी चलाया गया था उसके लिए भी जो जिम्मेदार है वो indira gandhi थी और बाद में हत्याकांड के लिए जिम्मेदार rajiv gandhi था, जिसने खुद ये बात कही थी कि जब बड़ा पेड़ गिरता है तो जमीन हिलती है। तो ये जो पर्टिकुलर लोग आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये लोग जिम्मेदार हैं सिखों हत्या के, ना कि नरेंद्र मोदी जी, ना कि एस जयशंकर जी, ना ही राजनाथ सिंह जी, ना ही अमित शाह जी और ना ही और कोई भी करंट गवर्नमेंट का व्यक्ति। तो अगर ये बात उन लोगों को स्पष्ट ना हो रही हो, ये छोटी सी हिस्ट्री का एक पार्ट उन लोगों को समझ में ना आ रहा हो, तो ये बात हम लोगों के लिए स्पष्ट हो जानी चाहिए कि इन खालिस्तानी उपद्रवियों का ब्रेन वॉश पूरी तरह से कर दिया गया है, इनको brain dead zombie बनाया गया है, जिस तरह से कुछ लोग कहते हैं। तो ये हैं असली brain dead zombies, जिन लोगों पढ़ाई लिखाई से कोई मतलब नहीं, हकीकत से, रियलिटी से कोई भी मतलब नहीं है। तो उसी पर चलते हुए हम इन कंजरों को ये बात कहना चाहते हैं कि आप लोग जहां पर भी हाल में हैं, चाहे वो Canada में हो, चाहे वो UK में हो, Pakistan में हो, Australia में हो या USA में हो, आप वहां पर अपना अपना khalistan बना लें, क्योंकि bharat में हम सभी बात हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, यहूदी, पारसी, जैन, बुद्धिस्ट, हम सभी लोग मिलजुल खेलते कूदते जी रहे हैं और आप लोगों को रत्ती भर भी मिट्टी देने में इंटरेस्टेड नहीं। तो आप जो भी कंट्री में हैं वहीं पर अपना khalistan बनाएं, उसी को khalistan डिक्लेयर कर दें। वहां पर आपकी संख्या भी है तो आपको सरकार बनाने में भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। यहाँ पर जो हमारे सिख भाई हैं उनसे मिलकर हम अच्छे से रहेंगे, जिस तरह से हम सालों से रहते आए हैं। आप क्या सोचते हैं इस बारे में हमें कमेंट में जरूर बताएं और इन कंजरों के बारे में दो शब्द कमेंट में जरूर लिखें। मिलेंगे अगली खबर में, तब तक के लिए जय हिंद, हर हर महादेव।